फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आपकी डिमांड पर बनाया गया हुआ एग्रीमेंट लेटर। आपने हमें कमेंट करके बताया था कि सर हमें कपड़ा खरीदना है, कपड़ों की ड्रेस बनवानी है, उसके लिए अनुबंध पत्र कैसे बनाएंगे। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप एग्रीमेंट लेटर कैसे लिखेंगे या अनुबंध पत्र कैसे लिखेंगे, या किसी प्रकार का कोई भी ज़मीन हो या गाड़ी की गाड़ी खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, उसका अनुबंध पत्र आप कैसे लिखेंगे, तो उसके बारे में हम अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया हो तो टेलीग्राम पर सर्च करना है आपको subhansh classes. जब आप अपने टेलीग्राम पर सर्च करेंगे subhansh classes तो वहाँ से आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा। वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको सभी प्रकार की पीडीएफ मिलती रहेगी। तो आज का जो लेटर होने वाला है हमारा, एग्रीमेंट लेटर कैसे लिखेंगे या कपड़ों के लिए एग्रीमेंट कैसे करेंगे, या कपड़ों के लिए, गाड़ी के लिए, या कुछ सामान ले रहे हैं उसका एग्रीमेंट, या कुछ ज़मीन ले रहे हैं, प्लॉट ले रहे हैं, उसका एग्रीमेंट कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो स्टार्ट करेंगे। मैं अपना नाम डालना है, पिता का नाम, निवासी, पोस्ट, थाना, जिला। तो मैं सुभाष, पिता का नाम शिव कुमार, निवासी ग्राम खन्ना, पोस्ट कबरई, थाना खन्ना, जिला हमीरपुर का रहने वाला हूँ। तो आपको अपना पूरा एड्रेस लिखना है, अपना नाम, पिता का नाम, पूरा एड्रेस। तो हमने लिखा है मैं सुभाष, पिता का नाम शिव कुमार, निवासी ग्राम खन्ना, पोस्ट कबरई, थाना खन्ना, जिला हमीरपुर का रहने वाला हूँ। मैं अपने विद्यालय आर एस इंटर कॉलेज के विद्यार्थियों के लिए स्कूल ड्रेस बनवा रहा हूँ। तो क्या लिखने, हम अपने विद्यालय आर एस इंटर कॉलेज के विद्यार्थियों के लिए स्कूल ड्रेस बनवा रहे हैं। ड्रेस बनवाने का ठेका मैंने कपड़ा कंपनी, तो लिखेंगे आप, ड्रेस बनाने का ठेका मैंने कपड़ा बनाने वाली कंपनी सियाराम फैशन डिजाइनर को दिया है। तो ऊपर से लिखेंगे मैं सुभाष, पिता का नाम शिव कुमार, निवासी ग्राम खन्ना, पोस्ट कबरई, थाना खन्ना, जिला हमीरपुर का रहने वाला हूँ। मैंने अपने विद्यालय आर एस इंटर कॉलेज के विद्यार्थियों के लिए स्कूल ड्रेस बनवा रहा हूँ। ड्रेस बनवाने का ठेका मैंने कपड़ा कंपनी कपड़ा बनाने वाली कंपनी सियाराम फैशन डिजाइनर को दिया है। मैंने प्रति ड्रेस चार सौ रुपये का अनुबंध किया है या चार सौ रुपये का एग्रीमेंट किया है। मैं एक ड्रेस की जो कीमत होगी वो चार सौ रुपये दूंगा विथ कपड़े के साथ। जो कपड़े के साथ जो कीमत होगी वो चार सौ रुपये होगी। तो मैंने प्रति ड्रेस की जो कीमत तय की है वो कितने रुपए, चार सौ रुपये अनुबंध किया है। आप जितने का अनुबंध करते हैं उसको, उस संख्या को आपको लिखना है। यदि दो सौ, ढाई सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ, हज़ार जितने का आप एग्रीमेंट करते हैं प्रति पीस आपको वहाँ पर लिखनी है। तो मैंने क्या किया है, हमने चार सौ रुपये प्रति पीस या प्रति ड्रेस का अनुबंध किया है। हमने कंपनी से एक महीने में एक हज़ार ड्रेस बनवाने का अनुबंध किया है। यदि आप सौ ड्रेस, दो सौ, ढाई सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार जितनी ड्रेस बनवाना चाहते हैं वो संख्या यहाँ पर डाल दी है। तो हमने एक महीने में एक हज़ार ड्रेस बनवाने का अनुबंध किया है। यदि आप ज़्यादा ड्रेस बनवाना चाहते हो तो आपको वो संख्या लिखनी है। इसके बाद नेक्स्ट लिखेंगे, इस काम को पूरा करने पर कंपनी को चार लाख रुपए दिए जाएंगे, जो कि चार सौ रुपये के हिसाब से चार लाख बनते हैं। तो कंपनी यदि कार्य पूरा कर लेती है टाइम पर तो उसे चार लाख रुपए दिए जाएंगे। हमने कंपनी की डिमांड पर एक लाख रुपए एडवांस में जमा कर दिए हैं, क्योंकि जब भी किसी के यहाँ से कोई सामान लेते हैं या ऑर्डर देते हैं तो उसे कुछ पैसे देने पड़ते हैं। वो है कंपनी की डिमांड पर हमने एक लाख रुपए एडवांस में जमा कर दिए हैं। बाकी तीन लाख रुपए एक हज़ार ड्रेस मिलने पर दिए जाएंगे। एक लाख की राशि कंपनी के मैनेजर, तो मैनेजर का नाम लिखना है, या कंपनी के मालिक को दिया हो या मैनेजर को दिया हो या जिसको दिया हो उसका नाम लिखना है यहाँ पर। तो हमने एक लाख रुपए की राशि कंपनी के मैनेजर श्याम सुंदर दास जी को दिए हैं। दिनांक भी डाल देनी जिस दिनांक को आपने पैसे दिए हैं। तो हमने दिया है आठ चार दो हज़ार बाईस को। यदि कंपनी इस अनुबंध के हिसाब से एक महीने में ड्रेस उपलब्ध नहीं करवा पाएगी तो उस पर देर से सामान देने का चार्ज लगेगा। क्योंकि अब ऐसा होता है कि कंपनी समय से हमारी चीज़ नहीं देती या कोई सामान नहीं उपलब्ध कराती है तो उसको लेट चार्ज देना पड़ता है। तो उस लेट चार्ज कितना करेंगे हम, जितनी देरी करेगी उससे प्रतिदिन एक हज़ार रुपये के हिसाब से पैसे बचे हुए तीन लाख रुपए में से काट लिए जाएंगे। जो हमें तीन लाख रुपए बाद में देने हैं, यदि वो लेट करती है, एक महीने से ज़्यादा समय लगाती है, तो उस कंपनी को एक हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से उसको चार्ज काट लिए। यदि दस दिन बाद वो डिलीवर करती है तो उसके दस हज़ार कट जाएंगे। यदि एक महीना और लगा लेती है तो उसको तीस हज़ार रुपये कट जाएंगे। तो एक बार फिर से समझ लीजिए, लिखना है आपको, मैं subhansh, अपना नाम, पिता का नाम, निवासी, ग्राम, पोस्ट, थाना, जिला का रहने वाला हूँ। मैं अपने विद्यालय, आपको अपने विद्यालय का नाम डालना है कि विद्यार्थियों के लिए स्कूल ड्रेस बनवा रहा हूँ। ड्रेस बनाने का ठेका मैंने कपड़ा बनाने वाली कंपनी सियाराम फैशन डिजाइनर को दिया है। यहाँ पर कंपनी का नाम डालना है। मैंने प्रति ड्रेस चार सौ रुपये का अनुबंध किया है। हमने कंपनी से एक महीने में एक हज़ार ड्रेस बनवाने का अनुबंध किया है। इस काम को पूरा करने पर कंपनी को चार लाख रुपए दिए जाएंगे। हमने कंपनी की डिमांड पर एक लाख रुपए एडवांस में जमा कर दिए हैं। बाकी तीन लाख रुपए ड्रेस, एक हज़ार ड्रेस मिलने पर दिए जाएंगे। एक लाख की राशि हमने कंपनी के मैनेजर श्याम सुंदर दास जी को दी है। दिनांक आठ चार दो हज़ार बाईस आपने जिस दिनांक को दिया हो को दिए हैं। यदि कंपनी इस अनुबंध के हिसाब से एक महीने में ड्रेस उपलब्ध नहीं करवा पाएगी तो उस पर देर से सामान देने का चार्ज लगेगा। जितनी देरी करेगी उसे प्रतिदिन एक हज़ार रुपये के हिसाब से बचे हुए तीन लाख रुपए में से काट लिए जाएंगे। और इसके बाद नीचे से लिखेंगे कंपनी का पूरा नाम, तो कंपनी का जो भी कंपनी हो उसका पूरा नाम, कंपनी के मालिक का नाम, मैनेजर का नाम, तो ये नाम लिखने हैं, कंपनी का पूरा नाम, कंपनी मालिक का नाम, मैनेजर का नाम। इसके बाद नीचे लिखेंगे अपना पूरा नाम और पता। और ये सारा जो मैटर है हमें स्टाम्प पेपर में लिखना है, या आप हंड्रेड रुपये का स्टाम्प पेपर ले लीजिए या दस रुपये का। ये जो पूरा मैटर है, ये जो लेटर है, हमें स्टाम्प पेपर पे ही लिखना है। तो ये ज़रूर याद रखिएगा, स्टाम्प पेपर पे लिखना है हमें। तो यो एक रुपये, ये दस रुपये वाला स्टाम्प पेपर ले लीजिए या सौ रुपये वाला, दोनों एक ही जैसे रहते हैं। तो सौ रुपये वाला ले लीजिएगा आप स्टाम्प पेपर, और स्टाम्प पेपर पे ही लिखवाना है। और उसकी तीन फ़ोटो कॉपी करवा लेनी है। एक फ़ोटो कॉपी कंपनी को दे देनी है, एक अपने पास रखनी है और ओरिजिनल जमा रखना है। एक कंपनी को देनी है, एक अपने पास रखनी है और ओरिजिनल वहीं पर जमा कर देनी है। तो फ़ोटो कॉपी ज़रूर करवाइएगा और स्टाम्प पेपर पर लिखना है आपको। सौ रुपये का स्टाम्प पेपर ले लीजिएगा, उस पर यह अनुबंध पत्र लिखना है और उसके बाद उसकी तीन फ़ोटो कॉपी करवा लीजिएगा, एक अपने पास, एक कंपनी पर जमा कर देनी है और ओरिजिनल भी कंपनी पर ही जमा हो जाएगा। और इसके बाद नीचे से लिखेंगे गवाह के हस्ताक्षर, जो उस समय मौजूद हो दो या तीन लोग, उन गवाहों के हस्ताक्षर करवाने हैं। आप जो क्रेता हैं, जो आप सामान लेने जा रहे हैं, उनके हस्ताक्षर और कंपनी के मैनेजर के हस्ताक्षर।
और उस डेट के हस्ताक्षर, उस डेट जो उस डेट पर यह अनुबंध किया गया हो। तो ये सारा अनुबंध स्टाम्प पेपर पर लिखना है। यदि पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा। यदि आप इस अनुबंध पत्र को पीडीएफ में पाना चाहते हो तो गूगल पर सर्च करना होगा W W W Subhansh S U B H A N S H C L A double S E S dot com. जब आप गूगल पर सर्च करेंगे वहाँ से हमारी पी डी गूगल वेबसाइट मिल जाएगी। गूगल वेबसाइट से आप इसका फुल पीडीएफ सोल्यूशन भी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आपका अनुबंध पत्र आपकी डिमांड पर बनाया गया था। यदि आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। यदि आपके भी माइंड में किसी प्रकार का कोई भी एप्लीकेशन, प्रार्थना पत्र, निबंध या कक्षा एक से लेकर कक्षा बारहवीं तक के किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो कमेंट करके बताइएगा, हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करवा देंगे अपने चैनल पर। यदि आप कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं तो हम डेली आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल रहे हैं जो बोर्ड परीक्षा में बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने भाई बहन को बता दीजिएगा कि बोर्ड एग्जाम से related most important question subhansh classes पर डाले जा रहे हैं। तो आप डेली एक या दो क्लास ज़रूर देखिए, जिससे आपको बोर्ड परीक्षा में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।